आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार शक्करपारे की रेसिपी, जिसे हम गेहूं के आटे से बना के तैयार किए हैं। ये एकदम क्रिस्पी करारी बन के तैयार होती है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप इसे महीनों तक स्टोर करके खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। आप इसे हल्की फुल्की भूख में कभी भी इंजॉय कर सकते हैं या फिर जब सफ़र पे जा रहे हैं तो आप इसे बना के ज़रूर ले जाए। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और मज़ेदार लगती है खाने में। बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद है फ्रेंड तो एक लाइक ज़रूर दे। उसके लिए मैं यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल ले ली हूँ। अब इसमें हम गेहूं के आटा डालेंगे। आप मैदा से बना सकते हैं पर गेहूं के आटा से थोड़ा हेल्दी ऑप्शन हो जाता है। मैं इसमें डेढ़ कप गेहूं के आटा डाल रही हूँ। इसी के साथ इसमें हम आधा कप सूजी डालें। आप चाहे तो पूरा आटा से भी बना सकते हैं, पर सूजी देने से बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होती है। मैं यहाँ पे वन बाई फोर कप घी ले ली हूँ, तो इसमें हम मेल्टेड घी डाल देंगे। तो घी देने से टेस्ट भी अच्छा आता है। इस पर अच्छे से हम मोयन लगा देंगे। मोयन देने से ये क्रिस्पी बन के तैयार होती है। इसे अच्छे से हम मोयन इसमें लगा दिए हैं, तो मोयन Perfect रहेगा तभी हमारे शक्करपारे क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। तो इस तरीके से मुट्ठी से बांध के देख रहे हैं तो देख रहे हैं Perfect सा मुट्ठी बांध रहा है ना, तो समझ लीजिए कि मोयन एकदम Perfect है। इस तरीके से हम मोयन लगा के तैयार कर लिए हैं। आप ऑयल भी दे सकते हैं, पर घी से थोड़ा ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। अब इसे हम साइड कर देंगे। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें अब हम चीनी डालेंगे। तो मैं यहाँ पे एक कप से दो चम्मच के करीब कम चीनी डाली हूँ। आप चाहे तो एक कप चीनी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे दो कप आटे से बना रही हूँ, उसके लिए मैं यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा कम चीनी डाली हूँ। तो मीठा आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा दे सकते हैं। तीन हरी इलायची डाल देंगे। अभी चीनी का पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। देखिए चीनी का पाउडर बन गया। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे, इसमें हम ये सारा चीनी का पाउडर इसमें डाल देंगे। अब इसमें देने के लिए मैं यहाँ पे उबला हुआ ठंडा आधा कप दूध ले ली हूँ। अब इसमें हम दूध डाल के इसे हम घोल तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो पानी भी दे सकते हैं, पर दूध डालने से थोड़ा ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। अब इसे हम मिक्स कर देंगे। तो देख सकते हैं ये जो घोल है बन के तैयार हो गया है। अब इसे हमें आटा लगाएंगे। तो जो हम आटा तैयार किए थे वो ले लेंगे। इसमें हम एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल देंगे। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें हम ये जो दूध और चीनी का घोल तैयार किए थे वो थोड़ा थोड़ा दे के इसका हम थोड़ा सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। तो एक बार नहीं देना है, थोड़ा थोड़ा दे के सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं इस तरीके से जैसे रोटी की तरह आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। इस तरीके तो ज़्यादा गूंदना नहीं है, बस आपस में अच्छे से मिल जा सके। तो देख सकते हैं इस तरीके से सॉफ्ट सा डो तैयार कर लिए है। तो आधा कप दूध से ना ये जो डो है लग के ये तैयार हो जाएगा। अब इसे हम ढक के रख देंगे रेस्ट पे। तो थोड़ा सॉफ्ट ही लगा क्योंकि सूजी है, फूलने के बाद ये जो डो है थोड़ा हार्ड हो जाता है। तो इसे हम दस मिनट तक रेस्ट पे छोड़ दिए थे। तो देख सकते हैं ये थोड़ा सा हार्ड हो गया है।
अब हाथों से एक बार अच्छे से इसे फिर से गून के रेडी कर लेंगे। तो हाथों से एक बार अच्छे से गून लेंगे ताकि ये और ज़्यादा थोड़ा सा चिकना हो जाए। तो ये जो डो है ना थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, देख सकते हैं इसे चिकना कर लिए हैं। अब इसके हम बड़ी सी दो लोई कट कर लेंगे। तो इस तरीके से थोड़े बड़े पीसेस में दो हम लोई कट कर लेंगे, दो भागों में इसे कट करके बड़ी सी लोई तैयार कर लेंगे। तो देखिए दो लोई बना के हम तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम बेल के रेडी कर लेंगे। इस तरीके से बड़ी सी लोई कट करेंगे तो बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से हम एक बड़ी सी लोई ले ली, आप चकला भी ले सकते हैं। मैं इस तरीके से प्लेटफॉर्म पे ही इसे बेल के रेडी कर लूँगी। तो इस तरीके से ना इसे थोड़ा मोटा ही बेलना है, पतला बिल्कुल भी नहीं करना, थोड़ा मोटा रहेगा तभी शक्करपारे थोड़े मोटे मोटे बन के तैयार होंगे। अब इसे बेल के तैयार कर लिया। अब इसके हम किनारा को कट कर देंगे, चौकोर के शेप में इस तरीके से कट करके रेडी कर लेंगे। इसे चौकोर के शेप में कट कर दिया। अब छोटे छोटे पीसेस इसके हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हम छः से सात इस तरीके से हम इसे पीसेस कर दिए हैं। अब इस तरीके से क्यूब्स में आकार में कट कर देंगे। तो छोटे छोटे क्यूब्स इस तरीके से कट कर देंगे जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो ये बहुत ही आसानी से ये कट के रेडी हो गई है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से पीसेस हम बना के तैयार कर लिए हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरीके से इसे प्लेट में रख लेंगे। तो इस तरीके से ना बड़ी सी लोई कट करिएगा तो झटपट से ये बन के तैयार हो जाएगा। तो एक पेड़ा से हम शक्करपारे इस तरीके से बना के तैयार कर लिया। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो गैस ऑन करके ऑयल गर्म कर लिए हैं। तो ऑयल का टेम्परेचर स्टार्टिंग में मीडियम होना चाहिए। जब इस तरीके से सारे पीसेस डाल देंगे तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे अलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो देख सकते हैं इस पर अच्छा सा कलर आना शुरू हो गया है, पर ये थोड़ा सा और सिकेगा। तो इस तरीके से हम इसे अच्छे से पलट देंगे और इसे क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। तो देखिए शक्करपारे बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी बन के तैयार हो गए। इस पर सुनहरा सा कलर आ गया है। तो दूध डालने से ना इस पर बहुत ही प्यारा सा कलर आता है। तो इस तरीके से इसे हम फ्राई कर लिए थे, तो इसे अब हम निकाल लेंगे। तो गैस का फ्लेम लो रहेगा तो लो फ्लेम पे शक्करपारे बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बन के तैयार होते हैं। एक बैचेस फ्राई कर ली है, इसी तरीके से हम सेकेंड बैचेस को भी फ्राई कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम पे ही इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए सेकेंड बैचेस भी फ्राई होके रेडी हो गया है। इसी तरीके से बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो देखिए सुपर क्रिस्पी सुपर टेस्टी बहुत ही मज़ेदार शक्करपारे बन के तैयार हो गए हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो सुनाना आवाज़ देख सुनने से ही पता चलता होगा कि कितनी ज़्यादा ये क्रिस्पी करारी बन के तैयार हो गई है। तो आप भी इस तरीके से स्नैक बना के महीनों तक स्टोर करके खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा ये लाजवाब होती है। एकदम इस तरीके से क्रिस्पी करारी बन के ये तैयार हो गई। तो देख सकते हैं ना कितनी ज़्यादा ये खस्ता बनी है। तो आप भी ये रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरीके से बना लिए तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। मेरी रेसिपी कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।